आयान, आप रोज लेट से लेट होते नहीं जा रहे?
घर में सुकून से बैठने देंगी मैडम आप? सुबह जाओ तो चिक चिक, वापस आओ तो फिर वही काम। तुम्हारी तरह घर बैठ जाऊं क्या?
आयान, ऑफिस का काम जरूरी है, मैं जानती हूं, लेकिन आप पर कुछ मेरी भी जिम्मेदारियां हैं, उनका क्या?
तुम्हारी जिम्मेदारियां निभाने के लिए ही अपनी ख्वाहिशें मारकर ओवरटाइम लगाता हूं। उसके बाद अगर मैं दोस्तों के साथ थोड़ी देर के लिए बैठ जाता हूं तो इसमें हर्जी क्या है? भाई मेरी लाइफ है, एक जन्म से निकलो तो दूसरी जन्म में आ जाऊं क्या?
जो टाइम आप अपने दोस्तों को देते हैं ना, अगर वही टाइम आप अपने बेटे को देंगे ना, वो बहुत खुश हो जाएगा। बेचारा आपका इंतजार करते करते सो गया।
तो उसकी काउंसलिंग करो ना, समझाओ उसे कि बाबा तुम लोगों के लिए ही काम पे जाते हैं, लेट आते हैं। लेकिन नहीं, कान भर रही होगी तुम उल्टा उसके।
आयान, उसे आपसे मिलने वाले हर महीने के गिफ्ट्स नहीं चाहिए, उसे आपका टाइम चाहिए और उसका हक भी बनता है।
मेरी मेमोरी में बिल्कुल नहीं है, मुझे याद ही नहीं पड़ता कि आखिरी मर्तबा तुमने कब मुझसे हंस के बात की। मैं जब भी तुम्हारे सामने आता हूं शिकायतों की एक लंबी लिस्ट निकाल कर मेरे सामने रख देती हो तुम।
हैप्पी मोमेंट्स के लिए ना टाइम चाहिए होता है, जो कि आपने अपने दोस्तों को दे रखा है। हमारे लिए सिर्फ एक्सक्यूजेस हैं आपके पास और कुछ भी नहीं आया।
बस चुप, अब चुप चुप, वरना
वरना वरना क्या? हाँ, अच्छे से जानती हूँ कि दोस्तों के नाम पे कहां होते हैं।
You shut up!
अच्छी तरबियत कर रहे हैं आप अपने बच्चे की। चल बेटा।
आलिया टॉवल देना, मैं भूल गया हूं।
इतनी देर हो गई, पता नहीं कहाँ रह गए। एक यहां मैं इनके इंतजार में भूख से मर रही हूं और यह है कि अपने ऑफिस कलीग के साथ महफिलों में बैठे हुए हैं। कि देखो तो किस तरह की औरतें ये, शर्म नहीं आती, शादीशुदा मर्दों के साथ चिपक चिपक की तस्वीरें बनाती हैं। कौन है ये लड़की?
कौन?
ये
अरे ऑफिस कुलीग है भाई।
Office colleague. Office colleague तो मैं भी थी आपकी, बीवी बनाकर मुझे घर बिठा दिया। और अयान, अब मैं किसी और लड़की की जिंदगी बर्बाद होने नहीं दूंगी। साफ साफ मान क्यों नहीं लेते कि इस लड़की को पसंद करने लगे?
Are you mad? शक कर रही हो मुझ पे?
शक वहां किया जाता है जहां कोई डाउट हो। आपका रवैया साफ बता रहा है कि अब आपको मुझसे मोहब्बत नहीं रही।
You are sick, you are absolutely sick.
Yes, I am sick because you made me sick.
तुम्हारे इसी पागलपन की वजह से मैं तुम्हें अब कुछ नहीं बताता।
पागल? पागल हूं मैं? हाँ मैं पागल हूं क्योंकि मुझे तुमने पागल किया अयान।
घर बैठे खाने को मिल जाता है ना, इसीलिए फतूर जहन में राज कर रहे हैं। बाहर जाओ, काम करो, तब पता चले तुम्हें।
तुम्हें क्या लगता है कि मैं कोई काम नहीं करती? अरे घर में आके जो पुरसुकून माहौल मिलता है ना तुम्हें, वो मैं अपना सुकून बर्बाद करके तुम्हें देती हूँ, समझे?
वो पुरसुकून माहौल, वो <laughs> क्या बात है, क्या बात।
यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो ज़रूरी बात है वो होती है कम्युनिकेशन। पार्टनर्स को चाहिए कि हर हाल में अगर उनको लग रहा है कि उनका उनके रिश्ते में तनाव आ रहा है, लड़ाइयाँ हो रही हैं, झगड़े हो, क्योंकि छोटी छोटी आर्ग्यूमेंट्स बड़े बड़े झगड़ों की तरफ लेकर जा रही हैं उनको, तो वो कम्युनिकेट करें, आपस में बैठ के बातचीत करें। इंपॉर्टेंट चीज़ रिलेशन में, किसी भी रिलेशन के हवाले से स्पेस देनी। हर एक इंसान की अपनी एक प्राइवेट स्पेस होती है और पार्टनर्स को चाहिए कि वो इस स्पेस को रिस्पेक्ट करें। कई बार जब शादी इंसान की पुरानी हो जाती है तो डाउट्स, शक बहुत ज्यादा कॉमन हो जाता है, चाहे वो मियाँ की तरफ से हो या बीवी की तरफ से हो। तुम इससे तो नहीं बात कर रहे हो, तुम ये किससे फोन पे बात कर रहे हो, तुम इतनी देर देर तक बाहर क्यों रह रहे हो। तो इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि जब हमारी इमोशनल नीड्स जो है वो खत्म होना एक स्टार्ट हो जाती है रिलेशन में, या हम खुद तक फीलिंग्स रखना शुरू कर देते हैं, तो फिर तनाव के चांसेस हो जाते हैं रिलेशन में।
तुम भी ना अपने बाबा की तरह हर चीज नसब करके रखते हो।
मम्मी हम कहाँ जा रहे हैं?
मेरी दोस्त के यहाँ।
जब हमारा घर है तो हम क्यों जा रहे हैं?
अब ये हमारा घर नहीं रहा।
आपका दोबारा झगड़ा हुआ है बाबा से।
उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम क्या सोचते हैं। उन्हें हमारी कोई जरूरत नहीं है।
मम्मी मैं दोनों के साथ रहना चाहता हूँ।
तुम मेरे साथ जाओगे एंड that's final. बाबा के साथ रहना है, बहुत फिक्र है तुम्हारे बाबा को। और तुम ना अपने काम करना सीख लो, तुम्हारे बाबा ने तो नहीं सीखे। तुम चलो निकलो।
ओ हेलो, रात के इस वक्त तुम लोग कहां जा रहे हो?
I have decided
Decided? What?
to move on, to separate. Ayan, तुम अब वो इंसान नहीं रहे जिसे मैंने शादी की थी, और जिस तरह की शादीशुदा जिंदगी हम गुजार रहे हैं उससे तो अलहदगी बेहतर है।
ओके फाइन, मैं भी रोज की चिक चिक से तंग आ गया हूं। अच्छा हुआ तुमने ये फैसला खुद ही कर लिया। मैं यहां बैठा यही सोच रहा था।
चलो लास्ट टाइम ही सही, हमारे ख्यालात एक जगह आके मिले तो सही।
बेसूद, कोई फायदा नहीं है अब इसका। रेहान, बाबा की जान, तुम कहां जा रहे हो? तुम तो बाबा के साथ रहोगे ना?
रेहान मेरे साथ जाएगा। चलो।
हेलो,
हेलो अयान साहब, आपके पेपर तैयार हैं, ऑफिस आके साइन कर लें।
आलिया से आपकी बात हो गई है क्या?
नहीं अभी नहीं, मैंने सोचा पहले आपसे बात कर लूं। अगर आप कहें तो मैं पहले उन्हें कॉल करके दोबारा आपको कॉल करूं।
नहीं नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, मैं आपके ऑफिस आ रहा हूं।
ठीक।
हेलो
हेलो मिसेस अयान,
जी, बात कर रही हूँ।
आपके पेपर तैयार हो गए हैं, ऑफिस आके साइन कर लें।
आयान से आपकी बात हो गई?
जी हो गई,
क्या कहा उन्होंने?
वो आ रहे हैं।
ठीक है, मैं भी आ रही हूँ।
ओके।
सच कहा है किसी ने कि दुनिया गोल है। आज से दस साल पहले इसी तरह टैक्सी में बैठ के अपने घर वालों से बगावत करके मैं कोर्ट में तुम्हारे साथ अकेली शादी करने आई थी आयान, और इसी तरह आज फिर मैं एक बार अकेली कोर्ट आ रही हूँ, इसी बनाए गए रिश्ते को तोड़ने।
इतने सालों का रिश्ता तुमने कुछ पलों में कैसे खत्म कर दिया? एक बार भी तुमने फोन करके नहीं पूछा कि मैं, मैं किस हाल में हूं।
मैं अगर घर से गुस्से से निकली थी तो तुम मुझे कॉल करके मना सकते थे, रोक सकते थे ना, लेकिन मुझे मेरे ईगो ने वहां रुकने नहीं दिया और तुम्हारे ईगो ने मुझे रोका तक नहीं।
क्यों रोकता तुम्हें मैं? रोका तो मेहमानों को जाता, तुम्हारा तो अपना घर था वो, तुमने खुद पसंद किया था। और उसी घर का लोन चुकाने के लिए मैं, मैं तुमसे झूठ बोल रहा था। दो दो नौकरियां करता था और तुमसे झूठ कहता था कि मैं अपने दोस्तों से मिलने जाता हूं ताकि तुम्हें कोई गिल्ट ना हो। खैर, अब क्या फायदा,
मुझे तुम्हारा साथ चाहिए था, घर नहीं। और जब ये घर मिला तो मैं तुम्हारे साथ को ही तरस गई। क्या फायदा ऐसे घर का जिसमें तुम नहीं थे मेरे साथ।
तुमने तो कभी ये भी नहीं पूछा खाना खाया भी है या नहीं।
कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक रेहान अठारह साल की उम्र तक आपके पास रहेगा और आप हर महीने बाकायदगी से उसका खराजात अदा करेंगे। महीने में दो बार मिलने की इजाज़त होगी।
ठीक है इमरान साहब,
अगर आपके पास आलिया कोई सामान है, कोई चीज़ है तो आप लौटा दें।
जो है इसी का है, इसे जो चाहिए ले ले, मुझे कोई एतराज़ नहीं।
ठीक है, अब आप दोनों ने अलहदगी का फैसला कर ही लिया है तो प्रोसेस शुरू करते हैं। सॉरी, आप लोगों की फ़ाइल तो मैं कोर्ट में ही बुलाया हूँ और अभी तो ब्रेक टाइम चल रहा है। आप लोग चाहें तो यहाँ वेट कर लें, मैं फ़ाइल लेके आता हूँ जब तक।
वो मेरा कुछ सामान घर पर रह गया है, अगर
ठीक है, जब तक आप अपना सामान ले आएँ मैं फ़ाइल भी ले आता हूँ।
अगर मेरे घर जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं ऑनलाइन टैक्सी मंगवा कर चली जाऊं, सामान उठा लूंगी अपना।
मैं भी घर ही जा रहा हूँ, चाहो तो जा सकती हो मेरे साथ।
हाँ हाँ क्यों नहीं, जब तक पेपर पे साइन नहीं होते आप दोनों मियाँ बीवी हैं, आप लोग जाएं हुए हैं, जब तक मैं फाइल भी ले आऊँगा।
ये है हमारा ड्रीम हाउस, इसे तुम अपनी मर्जी से आबाद करना।
क्या हाल बना दिया तुमने आयान हमारे घर का। मैंने बहुत मेहनत से इसे सजाया था।
घर तो बीवी बच्चों से आबाद होता है आलिया, उनके बगैर तो वीरानी होती है, सिर्फ वीरानी।
यहाँ की हर चीज में मेरी जान बसी थी आयान, और देखो तुमने एक जानदार पौधे की तरह इसे कैसे बेजान कर दिया है।
पहली ईंट से लेकर आखिरी ईंट लगने तक मैंने इस घर में तुम्हारी और अपनी खुशी महसूस की थी, फिर कहीं जाकर ये सपनों का घर बना था। अब देखो, आज इसी घर को तोड़ने के लिए हम एक साथ इस घर में दाखिल हुए हैं।
कितने खुश थे ना हम अपने छोटे से घर में। बड़े घर की ख्वाहिश ने हमारी सारी खुशियां छीन ली।
तुम्हें जो चाहिए यहां से ले जा सकती हो, यहां मौजूद हर चीज हमारी है। जितना मेरा हक है उतना ही तुम्हारा।
कॉफी बनानी सीख ली आपने?
हालात ने सिखा दिया।
कभी मुझसे तुम्हारी नजरें नहीं हटती थी और अब मैं पिछले कई घंटों से तुम्हारे साथ हूं तो तुम तुमने मुझे नजर उठा के देखा तक नहीं।
शादी को कई साल हो गए आलिया, तुम आज भी उतनी ही खूबसूरत हो। पहले मुझे ये कहने का टाइम नहीं मिला और अब अब ये सब कहने का टाइम नहीं, फजूल है इस वक्त ये सब। हेलो, आ, जी हाँ जी हाँ जी हाँ, मैं एक्चुअली सेकंड शिफ्ट में वहाँ काम करता था, लेकिन अब मैंने छोड़ दिया। देखिए आप किसी और से बनवा लें, वक्त की कदर का एहसास हो गया है मुझे। कुछ पैसों की खातिर मैं अब अपना सुकून बर्बाद नहीं करूँगा। सॉरी।
अब एहसास होने का क्या फायदा जब कुछ भी कुछ भी नहीं बचा।
अस्सलाम वालेकुम सर। सर अभी तो थोड़ा बिजी हूँ मैं, अगर अच्छा क्लाइंट शाम में चला जाएगा तो ठीक है सर, मैं मैं आपको फाइल देने आ जाता हूँ। जी मैं आ रहा हूँ। वो एक फाइल देनी है बॉस को अर्जेंट, तो उस सिलसिले में मुझे ऑफिस जाना होगा।
ठीक है, आप जाइए, वैसे भी मैं आपकी कोई चीज चुरा कर नहीं ले जाने वाली।
तुम अपनी चीज़ें समेट लेना, मैं आ जाऊंगा थोड़ी देर।
हर एक इंसान के अपने रिसोर्सेज होते हैं जिसके बिना पे वो अपनी जिंदगी जी रहा होता है। किसी के लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है, किसी का हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है। ये डिपेंड करता है कि वो पार्टनर्स एक दूसरे के साथ एडजस्ट किस तरह करें। एडजस्टमेंट पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप थोड़े वसाइल में भी रह रहे हैं मगर एक दूसरे के साथ खुश हैं, आप खुश और खुर्रम होकर जिंदगी गुजार रहे हैं, वो अंडरस्टैंडिंग है आपके अंदर, वो कॉम्प्रोमाइज करने की वो सलाहियत है, क्योंकि कोई पार्टनर्स में कॉम्प्रोमाइज करने की सलाहियत नहीं होती है थोड़े वसाइल में। लेकिन अगर इस चीज को कंपेयर किया जाए, जैसे कि हमारी स्टोरी में दिखाया गया कि उस बड़े घर की ख्वाहिश में वो बंदा दिन रात दो जॉब्स करने लग गया, उस दो जॉब्स के नतीजे में उसको क्या हासिल हुआ? कुछ भी हासिल नहीं हुआ। उसके रिश्ते में एक तरह से तनाव आना शुरू हो गया क्योंकि वो अपनी वाइफ को टाइम ही नहीं दे सका। तो इसी तरह अगर आपके पास ज्यादा वसाइल हैं, यानी मटीरियलिस्टिक थिंग्स आपके पास बहुत है, ख्वाहिशात अगर बहुत है, बड़ी बड़ा घर है, गा, गाड़ी है, सब है, लेकिन वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वो रिलेशन में साथ रहने की खुशी नहीं है, तो फिर ऐसे वसाइल का कोई फायदा नहीं। इससे अच्छा तो वही है कि थोड़े वसाइल में भी आप रह रहे हो मगर रिश्ते में खुशी है, तनाव नहीं है और आप एक दूसरे के साथ मुतमईन जिंदगी गुजार रहे हैं।
तुम्हें जो चाहिए तुम इस घर से ले जा सकती हो, जितना मेरा हक है उतना तुम्हारा भी। यही अल्फाज कहे थे उन्होंने।
क्या ये अल्फाज काफी नहीं है उसे अपनी मोहब्बत जताने के लिए, अपनी फिक्र दिखाने के लिए?
अच्छा, अगर इतनी ही फिक्र होती ना तो मुझे कोर्ट ना बुलाते वो।
केस मैंने नहीं, उसने फाइल किया था। घर छोड़कर जाने की गलती भी उसने की थी।
गलतियां दोनों की तरफ से होती हैं अयान। आज तुम उसे मुद्दतों बाद अपने घर लाए हो और जाते हुए कह दिया कि जो चाहे ले जाओ। तुम उसे एक बार रोकने की सलाह भी तो कर सकते थे ना। जो लड़की तुम्हारे लिए अपना सब कुछ छोड़ आई है, आज तुम उसे छोड़ रहे हो।
छोड़ना या रुकना मेरे बस में नहीं है। जब तक वो मुझे नहीं रोकेंगे मैं नहीं रुकूंगी।
लेकिन अब रोकूं भी तो कैसे, सब कुछ तो हो चुका।
अभी कुछ भी नहीं हुआ। वकील का ऐसे फाइल भूल जाना अल्लाह की तरफ से इशारा भी तो हो सकता है।
अच्छा, मैं मैं तुझे बाद में कॉल करता हूँ। हेलो इमरान साहब,
हेलो अयान साहब, बिल्कुल ठीक टाइम पे कॉल किया आपने। मैं आपकी फ़ाइल ले आया हूँ, आप लोग ऑफिस आके साइन कर लें।
अभी रुक जाए इमरान साहब, अभी अभी कुछ मत करें, मैं मुझे आलिया से पहले बात करने थे।
That's great. बात करने से ही बात बनती है, बात ना करने से सिर्फ ईगो जीतता है, रिश्ते हार जाते हैं।
तुम सही कह रही हो, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। मैं मैं तुझसे बाद में बात करती हूँ। हाँ, मैं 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 कॉल करती हूँ। Okay Ayaan, pick up the phone please.
फोन क्यों नहीं उठा रहे?
जिंदगी जिसको जीने की चाह में हम जाने क्या क्या कर जाते हैं, उसने एक ना एक दिन खत्म होना ही है, ये तो सब जानते हैं। लेकिन जब मौत उस वक्त आए जब असल में आप जिंदगी जीना चाहते हो, तो उस मौत से बदतर मौत और क्या होगी। आलिया, मैं तुम्हारे साथ सच में जिंदगी जीना चाहता था, लेकिन देखो देखो ये मौत कितनी बेरहम निकली। उसने जिंदगी जीने का दूसरा मौका ही नहीं दिया। तुम मेरे साथ से इरिटेट होती थी ना आलिया। जा रहा हूं, जा रहा हूं तुमसे दूर। अब तुमसे पूछताछ करने वाला कोई नहीं होगा, कोई भी नहीं।
अयान, अयान वापस आ जाओ प्लीज। देखो ना, रेहान रेहान तुम्हें बहुत मिस कर रहा है। मैं तुमसे कभी नहीं लड़ूंगी, मैं मैं कहीं नहीं जाऊंगी, कहीं नहीं जाऊंगी। प्लीज वापस आ जाओ, प्लीज वापस आ जाओ। मैं दोबारा ऐसी कोई गलती नहीं करूंगी यार, प्लीज। बेटा पापा को बोलो ना वापस आ जाए, मैं नहीं लड़ूंगी उससे। प्लीज यार, प्लीज वापस आ जाओ। मैं क्या करूंगी तुम्हारे बिना, प्लीज।
इंसान को अक्सर जब वक्त गुजर जाता है तब जाके कहीं एहसास होता है कि मैंने उस चीज़ को खो दिया है। ये वैसे भी हमारी ह्यूमन नेचर है, जो चीज़ हमारे पास होती है, जो इंसान हमारे पास होता है, उस वक्त हमें उसकी कदर नहीं होती, मगर जब हम चीज़ को या उस इंसान को खो देते हैं फिर बाद में पछतावे के सिवा कुछ भी नहीं रहता हमारे पास। जो कि अब मियाँ बीवी के रिश्ते के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, तो एक ईगो आ जाती है दोनों में। जब लड़ाई हो रही हो या आर्ग्यूमेंट हो रही हो तो इंसान जब अपनी ईगो को, अपनी अना को एक अहमियत देने शुरू कर देता है रिश्ते के मुकाबले में, तो फिर यहाँ पे रियलाइजेशन का फैक्टर बिल्कुल भी नहीं होता। ना यहाँ पे हस्बैंड को रियलाइज हो रहा होता है ना वाइफ को रियलाइज हो रहा होता है, दोनों एक दूसरे की सिर्फ गलतियां पॉइंट आउट कर रहे होते हैं, मगर उस वक्त सिर्फ ये कहने की देर होती है कि तुम मेरे लिए बहुत ज्यादा अहम हो, तुम मेरे लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो, चलो इस लड़ाई को हम खत्म कर लेते हैं या किसी तरह से हम अपने सोल्यूशंस को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। मगर हमारे माशरे में बदकिस्मती से बहुत ही कम कपल्स होंगे जो इस तरह की रिकंसिलेशन पॉइंट पर पहुंचते होंगे।